एक अक्टूबर से बदलने वाले हैं ये बड़ी नियम अभी जान लेजिए पूरी जानकारी नहीं तो बाद में पड़ेगा पच्टादा सितंबर के बाद नहीं खरीद पाएंगे सिम और ना जमा कर पाएंगे अकाउंट में पैसा भारत सरकार ने कर दिया बड़ा निर्ने सितंबर के बाद अक्टूबर में हो जाएगा भारत के कई नियमों में बड़ा बदला भारत के किसानों को भी करना होगा ये काम हमारे साथ समझे भारत के नए नियम का पूरा नया इंतजाम भारत सरकार एक अक्टुबर से बहुत सारे बदलाव करने जो आई है जिन बदलाव के बारे में आपको जाना बहुत जरूरी है नहीं तो बाद में पच्चताना पड़ेगा क्योंकि इसके बाद वो सभी काम रुक जाएंगे जो आपके लिए बहुत जरूरी है तो खबर को सरकार अक्तूबर महीने की पहली तारी को कुछ नियमों में बड़ा बदलाव करने ज़ा रही है नहीं बदलाव में से एक बदलाव 2000 के नोट को लेकर भी है दरसल अभी हाल ही में केंद्र सरकार और RBI द्वारा देश भर में 2000 के नोटों में पूरी तरह से रोक लगाने का फै इसलिए आपके पास अगर 2000 के नोट रखे हुए हैं तो इस नोट को आप अक्टूबर से पहले ही बदल लीजे नहीं तो आपको इसके बाद बड़ा आर्थिक जोखिम छेलने को मिल सकता है और इसी क्रम में अगली खबर या अगला नियम भारत के किसानों को लेकर है इस न कारिक वैपसाइट पर जवाकर अपने खाते को एक वाईसी से अपडेट कर वाले आने था कि इंदर सरकार द्वारा दी ज़ाने वाली किसान सम्मान निधी योजना के तहत पंधरवी किस्त का लाव उन सभी किसानों को नहीं दिया जाएगा जिन्होंने अपने खाते को एक KYC को लेकर अभी तक अपडेट नहीं किया है इसी क्रम में अगला नियम अगली योजना ये है अगर आपने पोस्ट आफिस के छोटी बच्चत योजना के तहत अपने पैसों का निवेश किया है तो आप 30 सितंबर से पहले अपने पोस्ट आफिस या फिर अपने निजी पैंक प्रांच में जाकर अपने अधार कार्ड नंबर सब्मिट करवा दें अनिता 30 सितंबर के बाद से छोटी बच्चत योजना के तहत मिलने वारे सभी लाब और आपके अकाउंट को रोग दिया जवाएगा और इसके बाद आपको इस योजना का लाब मिलने दिक्कतों का साम पड़ेगा ऐसा इसलिए क्योंकि राशन कार्ड धारकों को अपने राशन कार्ड को 30 सितंबर तक अपने आधार कार्ड से लिंक करवाना अनिवारे कर दिया है अनिता उनके राशन कार्ड को के इंदर सरकार के द्वारा निरस्त कर दिया जाएगा और फिर आपको राशन न वाले स्कैम को रोका जा सके ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि बीते कई दिनों से फरजी सिम के द्वारा लोगों से भारी मात्रा में धन उगाई की ज़ारी साथी इन सिमों के द्वारा लोगों को ब्लाक मेल भी किया जा रहा है इस जिसरकार ने ये कदम उठाया ताकि इ Pira Report, PDN News.